Hello friends, sona's creativity channel में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करेंगे फ्रेंड्स इस जो toran design था, gate parda ka design है, इसका पार्ट टू, ठीक है। बहुत ही प्यारा, बहुत ही न्यू डिज़ाइन है फ्रेंड्स। इसी का पार्ट सेकंड जो हमने कंप्लीट कर लिया था उसके आगे शेयर करना है आपके साथ। देखिए बन करके कैसा दिख रहा है लुक इसका, देख सकते हैं आप लोग। देखिए कितना प्यारा लग रहा है, देख सकते हैं ना। इस तरीके से देखिए पूरा ये बनता चला जाएगा। ये gate parda ka design बहुत ही प्यारा, बहुत ही यूनिक सा, बहुत मतलब वूल लगेगा फ्रेंड्स, ठीक है। पफ बनाने में वूल लगेगा, लेकिन बहुत ईजी पैटर्न है, बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट पार्ट इसका कि कैसे क्या करना है। तो देखिए आप यहाँ पे, और फ्रेंड्स बने रहिए वीडियो में एंड तक, ठीक है। तो देखिए कितना ये प्यारा लग रहा है। वन पे देखिए यहाँ पे आके, ये देखिए यहाँ पे वन आ गया है ना, यहाँ देखिए यहाँ पे वन आ गया है, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, और यहाँ पे डिज़ाइन एंड हो गई है। अब फिर नीचे भी जब एक और रो बनाना है उसके बाद वो भी एंड हो जाएगी। तो सेम यही पैटर्न इस साइड भी बनेगा और ये पैटर्न हम आपको बना करके दिखाई चुके हैं, फर्स्ट पार्ट में समझा चुके हैं पूरा, और ये सेकंड पार्ट है इसका, ठीक है। मतलब कि सेकंड पार्ट है इसका, नीचे वाला पोर्शन बताना है आपको। तो चलिए देख लेते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए धागे को हमने भी कट नहीं किया हुआ है बनाने के बाद, तो यहाँ पे हम धागे को कट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे धागे को कट करते हैं इस तरीके से और इसको निकाल लेंगे। देखिए बाद में इसको हम साइड करेंगे। अभी आप देख सकते हैं कितना प्यारा ये बन करके कंप्लीट हुआ है, ठीक है। तो चलिए यहाँ नीचे से स्टार्ट करते हैं इसको, ठीक है। फ्रेंड्स डिज़ाइन हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच दिखा दें आपको, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस बनाया है ना। तो यहाँ पे देखिए कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ है ना, तो इसको भी दस बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद से ये घटता हुआ चला जाएगा। तो देखिए हम यहाँ पे सबसे पहले एक नॉट लगा लेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पे एक फ्रेंड्स not लगाएंगे इस तरीके से। और क्रोचेट हुक हमारा आप जानते ही हैं, जो हम यूज़ करते हैं इसी को यूज़ करके बनाते हैं हम केवल सारा मतलब toran और gate parda थाल का डिज़ाइन इसी से बनाते हैं, ठीक है। और वूल हमारा टू प्लाई रहता है फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो देखिए ठीक है यहाँ पे, और इसको खींच करके यहाँ पे पफ बनाना स्टार्ट करते हैं। एक दो तीन चार पाँच और छः बन गया पफ। दो चेन लेंगे, नेक्स्ट में पफ बना लेंगे। देखिए एक दो तीन, चार, पाँच, छः बना लिया। बैक इसको इस बंद करेंगे, फिर दो और चेन लेंगे। तो इसी तरीके से यहाँ तक, देखिए इसी तरीके से यहाँ तक हम बना लेते हैं दस, ठीक है। फिर बताते हैं।
बना करके कम
कंप्लीट कर लिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस पफ बना लिए, ठीक है ना, देख सकते हैं आप लोग। अब देखिए क्या करना है, यहाँ पे दो चेन लगाएंगे, ठीक है, दो चेन बना लेंगे और उसके बाद से हम इसमें पफ बनाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से धागे को थोड़ा सा खींच लेंगे, जितना लंबा आपको पफ चाहिए रख लीजिएगा उतना। और उसके बाद से जिसमें से ऐसे डाल करके फिर पफ बनाएंगे। कितने पफ बनाएंगे फ्रेंड्स? अब स्टार्टिंग वाले जो हमने पफ बनाए थे एक साथ सारा एटीन बनाया था, नौ एक तरफ नौ एक तरफ इकट्ठा सब बना दिया था। सेम वही प्रोसेस इसमें करना है, जो स्टार्टिंग में हमने वहाँ पे ऊपर किया था ना, सेम वही प्रोसेस यहाँ करना है। तो आपको हम दिखा देते हैं, देखिए, ठीक है। अभी हमने इसको गिना नहीं कितना हमने बना लिया इसमें। और उसके बाद से धागे को फिर खींचेंगे और पफ देखिए ध्यान से एकदम जस्ट उसी के बगल से बनाना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको हम बता दें, ये देखिए इसको निकाल करके इस तरीके से बांध देंगे। तो ये हमने दो बना लिया है ना फ्रेंड्स। तो ये जो हमने स्टार्टिंग में बनाया था, ये देखिए ये वाले पफ जैसे दोनों सब इकट्ठा थे ना, वैसे ही आपको फिर इधर बना करके दिखाते हैं, तब आपको समझ में आ जाएगा। हमने ये रो बना करके कंप्लीट कर लिए, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, नौ नौ अट्ठारह, तो हमने बना लिया है एटीन, ठीक है, अठारह बना लिया है, देखिए, ठीक है ना। तो नौ एक साइड रहेगा, नौ एक साइड। अब यहाँ पे देखिए पूरे पफ बन करके कंप्लीट हो गए। जिस तरीके से हमने स्टार्टिंग की थी ना, वैसे फिर हमने यहाँ पे नया रो स्टार्ट किया है, देखिए। अब ये नीचे का पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ देखिए यहाँ पर भी पफ बनाएंगे, टेन पफ बनाने हैं, जैसे हमने उस वाले में बनाया था वैसे इसमें बनाने हैं। तो देखिए चार हो गया है यहाँ पे, पाँच और ये छः, छः बना लिया। और इस पफ को इस तरीके से देखिए बांध देंगे, ठीक है। फिर देखिए दो बना लेंगे इस तरीके से, चेन ले लेंगे और फिर पफ बना लेंगे इसमें। तो देखिए दो हो गया, तीन चार पाँच छः, छः बना लेंगे। फिर दो चेन लेंगे, दो दो का चेन लेना है फ्रेंड्स बीच बीच में। और देखिए फिर यहाँ पे बना लेंगे पफ, तीन चार पाँच छः, ठीक है। आप चाहें तो और पफी चाहते होंगे तो आप और राउंड ले लीजिएगा, आठ नौ जितना भी आपका मन करे, सात का। अभी मेरे पास इतने में हो जा रहा है तो मैं बस सिक्स का या फिर सेवन का ले रही हूँ, ठीक है। तो कहीं कहीं फाइव फाइव का भी ले लिया है तो आप, ठीक है।
कर लिया है, ठीक है मत जाइए।
तो एक दो तीन चार बना है पफ, और चार के बाद ऐसे ही हम पाँच छः सात सारे पफ बना लेंगे, ठीक है। तो चार बनाया है हमने, चार के बाद देखिए पाँच बना लेंगे यहाँ पे, देखिए इस तरीके से पाँच बनाएंगे, ठीक है। पाँच बना लेंगे और देखिए इस तरीके से लाएंगे, बंद करेंगे, दो चेन लेंगे, फिर एक पफ बनाएंगे इसमें। और फ्रेंड्स आपको दिखा दें कि लास्ट टेन हमको इसको बनाना है तो लास्ट तक लेके जाना है, ठीक है। बीच में आप लोग देखिए इस तरीके से फिर दो चेन लेंगे, फिर यहाँ भी पफ बना लेंगे, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच, पाँच लिया हमने, पाँच ले रहे हैं, कहीं छः ले रहे हैं, इसका आप इग्नोर करिएगा, जितने का आपको रखना होगा आप उतने का रख लीजिएगा, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से करते हुए ये रो भी हम कंप्लीट करेंगे, हो गया ना। फिर दो चेन लेंगे और फिर देखिए बीच में यहाँ पे फिर एक और पफ बनाएंगे। अब आपको हम दिखाते हैं यहाँ पे, जैसे कि हम कहना क्या चाह रहे हैं आपको। देखिए अब ये भी पफ हमने बना लिया है ना। अब आप यहाँ से मत टर्न होइएगा, ठीक है। दो चेन और बना लीजिएगा और जो ये स्टार्टिंग में जो ये है ना, यहाँ पे, यहाँ पे भी एक बना लेना है, ठीक है। देखिए यहाँ भी बनाना है। अब यहाँ से देखिए टर्न हो जाना है, इस तरीके से बना करके इसको बांध देना है। अब देखिए एक चेन लेंगे और इधर पलट लेंगे, दोनों साइड से इसकी बुनावट है फ्रेंड्स, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। अब ये घटेगा फ्रेंड्स, ठीक है। अब यहाँ पे हम आ जाएंगे साइड में, ठीक। अब धागे को खींच करके यहाँ भी हम पफ बनाएंगे। तो इस तरीके से दस बना था, अब नौ बनेगा, ठीक है ना। तो नौ पफ बनेंगे फ्रेंड्स, तो हम नौ के नौ पफ बना करके आपको फिर दिखाते हैं, ठीक है। उसके बाद नौ बना लिया है, दस ही बनाया हमने, उसके बाद से नौ पफ बनाया, ठीक है। तीन तीन छः तीन नौ पफ बना लिए हैं, घट गया है अब दस के बाद, ठीक है। देख सकते हैं आप लोग दस के बाद घट गया है ना। अब देखिए क्या करना है, अब फिर से हमको यहाँ पे पफ बना लेना है फ्रेंड्स। कितने बनाने हैं, अब नौ बनाना है। जैसे अट्ठारह बनाया, अब नौ बनाना है, उसका हाफ बना लेना है, ठीक है। और उसके बाद से जैसे हमने ये रो स्टार्ट की थी, सेम वही प्रोसेस इसमें भी करना है। तो इस तरीके से हम पफ बना रहे हैं, आपको पता ही है। तो इस तरीके से हम पफ बना लेते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। पफ बनाने के बाद उसके बाद से हम दिखाते हैं आगे कैसे क्या करना है, ठीक है ना। नौ पफ बना करके कंप्लीट कर लिया, ठीक है। तीन तीन छः और तीन नौ, नौ बना लिया है। अब इसको भी जो ये हमने बनाया था ना, ये देखिए इसको भी हम हाफ कर लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ तीन तीन छः तीन नौ, दोनों साइड से नौ नौ हो गए हैं। अब यहाँ पे देखिए इसके बीचों बीच में फ्रेंड्स ऐसे डाल करके यहाँ पे हम धागे को निकाल करके पफ बनाएंगे, एक पफ बनाएंगे, ठीक है। देखिएगा एक पफ बना लेंगे तो इस तरीके से देखिए अब यहाँ पे हम एक पफ बनाएंगे फ्रेंड्स, देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए इसमें से निकाल करके यहाँ पे इसको हम बांध देंगे। एक पफ तैयार हो गया। अब एक से दो होगा, दो से तीन होगा, आगे का प्रोसेस आप लोग समझ रहे हैं ना। फिर देखिए इस तरीके से हमने धागे को ले लेना है और फिर नौ पफ फिर बना लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से करते हुए इस रो को और फिर पूरे toran को फ्रेंड्स gate parda के design को ऐसे ही कंप्लीट करना है, ठीक है। तो देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से ऐसे, ठीक है ना। फिर पफ बनाएंगे तो ये सेकंड देखिए सेकंड रो है इसकी, है ना। तीन तीन छः तीन नौ और नौ नौ, ये भी है तीन तीन छः तीन नौ और तीन तीन छः तीन नौ, ठीक है, एकदम सही है। और फिर इधर लाएंगे ना तो यहाँ भी फिर ये घटेगा, जैसे दस है तो दस का नौ बनेगा। तो ये आपको हम समझा दें एक बार, फिर आपको बना करके हम दिखाते हैं। देखिए ये देखिए, ठीक है ना।
तो जैसे ये वाला पार्ट बना है तो सेम वैसे ही अब ये घटेगा तो वी शेप डबल पूरा बन जाएगा, ठीक है। ये हाफ बनेगा, तो हाफ बनेगा तो उसके बाद इसको हमें फुल करना पड़ेगा, तो धागे को जोड़ के हम इसको फुल भी बना सकते हैं। तो देखिए वूल तो इसमें फ्रेंड लग रहा है, काफ़ी वूल लगेगी, लेकिन बहुत ही प्यारा ये मोतियों टाइप में देखिए ये toran बन के तैयार होगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हम कंप्लीट करके आपको फिर दिखाते हैं, ठीक है ना। देखिए फ्रेंड्स हमने ये toran का ये देखिए फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर लिया, थोड़ा सा और बचा हुआ देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। और ये देखिए हमारा ये देखिए बर्फी आकार का वी शेप ये देखिए बन गया है, दोनों साइड से वी शेप बना, इधर से भी वी शेप बना है, उधर से भी वी शेप बन जाएगा, ठीक है। कंप्लीट होगा तो एक दो तीन चार पाँच छः, छठी रो इसकी कंप्लीट कर दी है, छः सात आठ नौ दस, दस बनानी है और ये हमारा बन करके कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए जैसे हमने बताया था वैसे ही स्टेप बाय स्टेप हिंदी में हमने सब बता दिया है, और वैसे आप इसको देख करके बना लीजिएगा, बहुत ही ईजी है, बहुत ही देखिए ये देखिए आप इसको थोड़ा सा इधर से देखिए कितना प्यारा लग रहा है, देख सकते हैं आप लोग। तो इस तरीके से बहुत ही प्यारा एकदम लग रहा है कि जैसे मोतियाँ लगी हुई हों, उस तरीके से toran बन करके कंप्लीट हुआ। देख सकते हैं अभी उतना पूरा नहीं हुआ है, अभी ये वी शेप में जाएगा, जितना ही जाएगा उतना ये अभी देखिए यहाँ पे तीन बनेगा, फिर दो बनेगा, फिर एक बनेगा, ठीक है, एक दो तीन, तो ये चौथी रो है, तो अभी चार बनानी है।
हमें चार रो और लाइन।
तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ नया लेकर। Thank you and thanks for watching, bye.